बिहार में लगातार सियासी हलचल है और नीतीश कुमार बीजेपी के साथ जाएंगे। इन तमाम खबरों के बीच अब तेजस्वी यादव, मतलब RJD की तरफ से ये कहा जा रहा है कि सब कुछ आसानी से नहीं होने देंगे। क्या जेडीयू विधायकों के अंदर वाकई कोई टूट की स्थिति है? neeraj kumar जी, आपके सहयोगी दल के नेता कह रहे हैं कि आसानी से सब कुछ नहीं होने देंगे।
इसका मतलब कि सहयोगी दल के मन में राजनीतिक पाप है। हमारी तरफ से तो कभी नहीं कहा गया। कल कहा गया कि असमंजस की स्थिति को दूर करिए, आज कहा जा रहा है कि आसानी से नहीं होने देंगे। क्या नहीं होने देंगे? और हमारी पार्टी जनता दल यूनाइटेड है, यूनाइटेड इसका नाम है, इसलिए यहाँ न लागी राहुर माया, यहाँ कोई माया नहीं लगने वाला है। इसलिए जो लोग ऐसा दावा कर रहे हैं वो भ्रम की स्थिति में जी रहे हैं।
आपकी पार्टी के विधानमंडल दल की बैठक बुलाई गई है, कब ये बैठक होनी है, क्या जानकारी मिली है?
देखिए, मुझ-, हम लोगों को अभी जानकारी दी नहीं गई है, लेकिन मुझे प्राप्त मीडिया से सूचना मिली है कि कल बैठक होगी। तो मीडिया में तो बैठक का एजेंडा जो होता है वो एजेंडा रहेगा। अब इसका क्या एजेंडा होगा मुझे जानकारी नहीं है।
लेकिन आज RJD के विधायकों की भी बैठक है, तो किस चीज को लेकर लगता है तैयारी चल रही है? पत्ते खुल नहीं रहे हैं नीरज जी।
जो जिस ढंग से बयान आ रहे हैं, जैसा आप दा-, जैसा आपका दावा है कि कल बयान आया कि असमंजस की स्थिति को माननीय नीतीश कुमार जी दूर करें, बताइए माननीय नीतीश कुमार जी असमंजस दूर करने के लिए हैं कि सात निश्चय पार्ट टू के लिए हैं? अब आज आज है कि भाई आसानी से नहीं होने देंगे, तो आसानी से मतलब इसका मतलब आपके मन के अंदर में संशय है, भ्रम है। तो इस संशय और भ्रम को दूर करिए ना, आप साफ साफ स्पष्ट करिए ना, नजरिया स्पष्ट करिए कि आपका नजर क्या है, आपकी समझ क्या है। इस ढंग से छद्म भाषा का इस्तेमाल करने से बेहतर है सीधी भाषा का इस्तेमाल करें। और हमारे विधायकों पर जहां तक नजर का सवाल है, वह किसी के बस की चीज नहीं।
चलिए, जेडीयू के विधायकों पर भले ही नजर गड़ा के रखी जाए, लेकिन ये किसी के बस की बात नहीं है। दावा है मुख्य प्रवक्ता एमएलसी neeraj kumar का, और जो बिहार की सियासत में चल रहा है उसके बीच कहीं ना कहीं अपनी मजबूती दिखाई है जेडीयू ने। सहयोगी कैमरा पर्सन नदीम आलम के साथ शशिभूषण, आज तक, पटना।